हेलो स्टूडेंट्स वेलकम टू माई चैनल इंग्लिश एजूकेशन आज हम इस वीडियो में काइंड्स ओफ नाउन हमारा जो टॉपिक चल रहा था उसकी जो एक्सरसाइज है सेकंड वो करते हैं इसके अंदर क्या दिया गए इस एक्सरसाइज के अंदर हमें कि वो देख देते हैं कि each of the phrase given below content से collective nouns ठीक है ये नीचे क्या कुछ phrase दी गई है ये सारी क्या है collective nouns है complete each phrase by putting in the missing word तो हमने क्या करना है इनके अंदर कुछ word है दिये गए है उनको missing है कुछ words उनको क्या करना है write करना है इतना ध्यान में रखना है और इसके अंदर क्या क्या है choose from the box ये box दि क्या है इनमें से choose करके आपको क्या इनमें fill करना है sentence को ठीक है इस phrase को complete करना है तो start करते हैं इस वीडियो को तो इसके अंदर देखिए कि मैंने आपको क्या है previous lecture के अंदर special list करवाई थी collective nouns की ओके आप उनको देख लीजिए तो अगर वह आप लिस्ट देख लोगे आपके जो class 6 के अंदर आपके syllabus के अंदर जो kinds of nouns के अंदर collective nouns है आपके 28 दिये गए हैं तो आपने क्या करना है वो 28 ही याद करने हैं इसके लगा कुछ भी नहीं करना और उस 28 में से ही क्या है आपकी ये exercise बनी ही है अगर आप अच्छी तरह उनको कर लोगे तो इस exercise में आपकी कभी बीदे भी प्रॉब्लम नहीं आएगी तो इसको करते हैं आपको क्या दिये के ये box दे दिया गया सिर्फ आपको सिर्फ उसमें से देख के क्या करना है इसके अंदर बस राइट करना है कि हां कौन सा collective nouns है किसके साथ यूज़ होगा और कौन सा वर्ड है उसकों से collective noun के साथ इसके साथ कौन सा वर्ड आएगा सिर्फ आपको इतना ही यूज़ करना है बताना है तो साथ करते हैं फर्स्ट से अब इसके अंदर देख लिए cattle, soldiers, sticks, sheep, sheep, flowers, fish, wolves, grass, dancers, magician, soldiers ये word दिये गये हैं आपको तो इनको क्या करना है हमने इनके अंदर write करना है इन जो fill in the blanks के अंद है तो सबसे पहले फर्स से स्टाट करते हैं कि a bunch of तो bunch जो collective noun है ये किस के साथ आएगा ये हमें ध्यान में होना चाहिए अगर हमें याद है हमने याद किया हुआ है कुछ collective nouns को जो हमारे syllabus में तो तो हम ये ये कहते है न फटा फट कर देंगे है तो ये फटा फट कर देंगे तो इसके अंदर देखो पहले कि bunch जो होता है वो किसके लिए use होता है जो collective noun ये graphs के लिए use होता है तो इसके अंदर जो word दिया गया है graphs ये हमें यहाँ पर write करते हैं इसके अलावा और मैं clear कर देते हूं तो ये वर्ड जो है किसके लिए आता है जो bunch है ये banana's के लिए भी आत लिए next जो sentence लेते हैं जो phrase लेते हैं अपने कि बंडल of bundle है किसका bundle है तो इसके अंदर देखिए कि ऐसा कुछ सा word है स्वर्ड जिसके अंदर हमें bundle से ये sticks है तो bundle किसका होता है stick जी होता है तो यह हमें इसके अंदर write कर देना ये word हमें six ठीक है तो यहाँ पे यह bundle क्या collecting noun है तो इसके साथ में कुन सा मैच होगा? स्टीक्स यहां पर मैच होगा. यह वर्ड यह हमने यहां पर राइट करती है. Next चलते हैं. Next लेते हैं, a band of. Band किसका होता है? हमेशा यह हमने किया है, जो examples हमने किया है, collecting noun जो किया था उसके अंदर, कि a band तो हमेशा है किसका होता है? Musician का होता है. तो यहां पर हमने लगा देना है, Musicians. Musician, word आएगा. अब किसके साथ में? Band जो collective noun है, उसके साथ में. Next चलते हैं, a book के, किसके होते हैं? Flowers के होते हैं, तो flowers के यहां पर word आजएगा. तो यहां पर हम लगा देते हैं. Flowers लगा देना हैं. तो यहां पर हमारा collective noun है. Next चलते हैं, तो इसके अंदर, यहां पर जिसके जो हो चुका है, उसको हम क्या करते हैं? Mark करते जाएंगे, Musician हो चुका है, Flowers हो चुका है, इसके अंदर, हमारा sticks हो चुका है, ठीक है, और इसके अंदर, Graps हो चुका है, Next चलते हैं, Next है, Heart of Heart, जो जुन्ड है, जुन्ड की बात हो रही है, कौन से किसके जुन्ड की बात हो रही है, यहां पर, Kettle के, तो यह जो Heart, जो word आता है, वो हमेशा ही किसके लिए आता है, Kettle के लिए आता है, यह बैफैलोज के लिए आता है, यह दो चीज़ वहने बताये थी, कि Heart, जो Collective Noun है, एक तो Kettle के लिए यूज़ हो, यह दूसरा बैफैलोज के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है, यह हमें ध्याल में रखना है, आगे देखे, तो इसके अंदर यहाँ पे यह वर्ड भी केया है, हमारा, तो इसके अंदर देखे कि, यह Resriment of Shoulders, यहाँ पे किसके लिए यह Resiment, किसके लिए यूज़ होता है, Shoulders के लिए यूज़ होता है, या फिर इसकी जगे हमारा वर्ड आ जाएगा आर्मी वर्ड भी हमें यूज़ कर सकते हैं शोल्डर के लिए जो क्लेक्टिर नाउन है वो भी हमारा आ सकता है नेक्स जलते हैं इस फॉक ओप वो जुन्ड होता है किसका शीप का शीप नेक्स लेक्स जो होता है, वो किसका होता है, क्रूप की हगर हम बात करें, तो वो होती है, सैलर्स की, नाविक की क्या होती है, एक क्रूप होता है, हम जो नूर्मल अपने बात करते हैं, तो यह किसके लिए आएगा, सैलर्स के लिए नाविक के लिए आएगा, अब देखो कि यह पैक, पैक वोल्स का होता है मैंने बताया था आपको वोल्स का हो सकता है कार्स का हो सकता है और किसका होता है थीव्स का हो सकता है यह इनके लिए जो क्या है क्लेक्टिव नाम कौन सा यूज होगा पैक क्यूज होगा कौन के साथ वोल्स के साथ कार्स क्या थीव्स के साथ हम लगा सकते है अब नेक्स चलिए तो इसके अंदर देखिये कि जो word, जो collecting nauna fleet आया है, fleet जो है किसके लिए ships, ships के लिए use होता है, ठीक है, तो यहाँ पर यह collecting nauna किसके लिए use है, ships के लिए use होता है, यह हमें ध्यान में रखना है, नेक्स चलते है, a shawl, यह word यह यह तो, I hope आपको यह समझ आ चुक है क्योंकि प्रीवीस जो लेक्जर है उसके अंदर आप क्लेक्टिव नाउंस की तो मैंने टू वीडियो बनाई है वो आप एक बार देख लीजिए अगर एक बार वो देख लोगे तो आपको इस जो एक्सरसाइज में कोई भी प्रॉबलम नहीं आने वाली है ठीक है त आपको क्या देंगे एक्जाम के अंदर सिर्फ यह box बनाकर यह देंगे कि हां यह वर्ड है यह collective नाउंस है यह कुछ वर्ड देंगे ठीक है जैसे like soldier है cattle है flowers है फिश है कुछ भी दे देंगे उसे related ठीक है हमें इसल्फ क्या करना है उनको रॉइट करना उस phrase को write करना है, complete करना उस phrase को, तो I hope आपको यह समझ आ चुका है, तो मिलते हैं next video में, next lecture के साथ thanks for watching this channel, thank you very much